Hello friends, welcome to our channel ThePrishitaShow. तो बच्चों के टीथिंग फेज़ को लेके, मतलब जब बच्चों के दांत निकल रहे होते हैं तो उस टाइम के लिए पेरेंट्स के माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं कि आ, कब, मतलब कौन सी एज में बच्चे के दांत जो है निकलेंगे, क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं, और जब बच्चे के दांत निकल रहे होते हैं तो बच्चा बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा होता है, तो आप क्या-क्या कर सकते हो इस टीथिंग प्रोसेस को थोड़ा सा आसान बनाने के लिए, तो वो सब इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करके ज़रूर बताना है वीडियो आपको कैसा लगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि बच्चे के जो दांत निकलते हैं वो कौन सी एज में निकलते हैं। तो यहाँ मैं आपको बता दूं कि नॉर्मली जो बच्चों के दांत निकलते हैं वो दांत निकलने का पीरियड होता है चार महीने से लेके सात महीने तक, मतलब फोर टू सेवन मंथ्स। ये वाली एज जो है नॉर्मली बच्चों के दांत जो है वो इस एज में निकलने शुरू हो जाते हैं। बट कुछ रेयर केसेस में देखा गया है कि बच्चों के जो दांत हैं वो एक साल के बाद भी निकलते हैं। अगर आपके बच्चे के दांत अब तक नहीं आए हैं और आपका बच्चा एक साल का हो गया है तो यहाँ मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगी कि एक बार आपको डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लेना चाहिए। और कुछ रेयर केसेस में ये भी देखा गया है कि जब बच्चा पैदा होता है उस टाइम पर भी बच्चे के दांत जो है वो निकले हुए होते हैं। ये दोनों ही केसेस थोड़े से रेयर हैं, मतलब एक साल के बाद निकलना और, और जिस समय बच्चा पैदा हो रहा है उस टाइम पे दांतों का होना। जो नॉर्मली है वो यही है कि चार महीने से लेके सात महीने तक बच्चों के जो दांत निकलने का प्रोसेस है वो शुरू हो जाता है। अब जब आपको पता लग रहा है कि बच्चे के दांत निकल रहे हैं तो उस टाइम पे भी होता क्या है कि आगे हम बात करेंगे कि बच्चों के दांत निकलने के प्रोसेस को आप इजी कैसे बना सकते हो, बट वो करने के साथ साथ में आपको जब पता लग रहा है कि बच्चे के दांत निकल रहे हैं उस टाइम पे एक बार आपको डॉक्टर को कंसल्ट ज़रूर कर लेना चाहिए, क्योंकि ये जो टाइम होता है उस टाइम पे बच्चे को, मतलब दांत निकलने के टाइम पे बच्चों को जो है कैल्शियम की और विटामिन डी की रिक्वायरमेंट होती है। तो जब आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट करते हो और जिस भी एज में आपके बच्चे के दांत निकल रहे हैं उस एज के अकॉर्डिंग डॉक्टर जो है आपको कैल्शियम सप्लीमेंट्स या विटामिन डी थ्री सप्लीमेंट्स जो है वो बच्चे के लिए प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, जो उस टाइम पे बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अब बात करते हैं कि क्या-क्या सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे, मतलब आपको कैसे पता चलेगा कि अभी बच्चे के दांत निकल रहे हैं। तो यहाँ मैं कुछ सिम्टम्स की बात करूँगी जिससे आपको पता चल जाएगा। अब जो एक एक सिम्टम की हम बात करेंगे उसके काफ़ी सारे रीजंस हो सकते हैं, बट जब ये सारे सिम्टम्स आप एक साथ देखते हो तो इसका मतलब है कि इस टाइम पे बच्चे के दांत जो है वो निकल रहे हैं।
सबसे पहला और सबसे कॉमन रीज़न जो सिम्टम आपको दिखेगा वो है ड्रूलिंग का, मतलब लार टपकने का। उस टाइम पे आप देखोगे कि बच्चों के मुंह से बहुत ज़्यादा थूक वगैरह, बहुत ज़्यादा लार टपकता रहता है। ये वैसे भी बहुत सारे केसेस में हो सकता है, बट जैसे कि मैंने आपको कहा कि जितने भी सिम्टम्स मैं आपको बता रही हूँ, जब एक साथ आपको देखने को मिले बच्चे में तो मतलब बच्चे के दांत निकल रहे हैं। तो ड्रूलिंग का प्रॉब्लम यानी लार टपकने का प्रॉब्लम जब आप देख रहे हो तो इसका मतलब हो सकता है कि बच्चे के दांत जो है अभी निकलने स्टार्ट हो गए। सेकंड जो सिम्टम आपको दिखेगा वो दिखेगा कि बच्चे के जो गम्स हैं, जो बच्चे के मसूड़े हैं, वो आपको थोड़े से फूले हुए लगेंगे, थोड़ी सी सूजन उसमें लग सकती है, थोड़ी सी रेडनेस आपको उसमें लग सकती है। वो जब आप फिंगर से उसको हल्का सा टच करके देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि वो फूले हुए हैं या वो थोड़े से स्वेलिंग उसमें आ रही है। तो इसका मतलब है कि बच्चे के दांत उस टाइम पे निकल रहे हैं। या फिर आपको जैसे कि जो बच्चे के पहले दांत निकलते हैं वो सामने के दांत निकलते हैं, वो नीचे के दांत हो सकते हैं या बच्चे के ऊपर के दांत हो सकते हैं, तो सामने से ही आपको हल्का सा वाइट स्पॉट देखने को मिल सकता है। तो इसका भी मतलब है कि बच्चे के दांत इस टाइम पे निकल रहे हैं। फिर जब बच्चे के दांत निकल रहे होते हैं तो जो सबसे ज़्यादा कॉमन है, बच्चे उस टाइम पे क्या करते हैं, क्योंकि होता क्या है कि उनके गम्स में बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो रही होती है, बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही होती है, तो उनके आसपास में जो भी चीज़ें होती हैं वो उनके रेटल हो सकते हैं या कोई भी चीज़ जो उनके आसपास पड़ी होती है वो उनको चबाने की कोशिश करते हैं। जब वो कोई चीज़ को मुंह में डालते हैं तो उनको थोड़ा सा कंफर्ट मिलता है, उससे थोड़ा सा आराम मिलता है। तो अगर बच्चा ऐसे कर रहा है, बच्चा बहुत सारी चीज़ों को मुंह में डालने की कोशिश कर रहा है या कुछ चीज़ों को चबा रहा है, तो इसका भी मतलब है कि इस टाइम पे बच्चे के दांत जो है वो निकल रहे हैं। फिर जब दांत निकलने का प्रोसेस बच्चे के साथ में हो रहा होता है उस टाइम पे बच्चा ठीक से सो नहीं पाता, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट होता है। ये दांत निकलने का जो प्रोसेस है, क्योंकि गम्स को बिल्कुल फट के और फिर दांत को बाहर आना है, तो बच्चा बहुत ज़्यादा इरिटेशन में होता है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम उसको हो रही होती है, तो वो रातों को सो भी नहीं पाता है। कई बार ये बच्चा जो है खाना भी ठीक से नहीं खा पाता है, क्योंकि ये प्रोसेस होता है चार महीने से सात महीने या आठ महीने तक का, तो सिक्स मंथ्स तक बेबी ब्रेस्ट फीड पे ही होता है। तो कई बार ये बच्चा आपका दूध भी नहीं पीता है जब उसके दांत निकल रहे होते हैं। आफ्टर सिक्स मंथ जब बच्चा सॉलिड पे आ जाता है तो उसको खाना खिलाने की आप कोशिश करोगे तो बच्चा खाना भी नहीं खाता है ऐसे टाइम पे, क्योंकि बहुत ज़्यादा परेशानी उसको हो रही होती है। फिर जो अगला सिम्टम आपको देखने को मिल सकता है वो है कि बच्चा जो है अपना हाथ जो है बार बार कान के पास लेके जाता है या चिक्स के पास में लेके जाएगा, क्योंकि फिर से मैं कहूँगी कि उसके गम्स में उसको इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही होती है कि बार बार वो कान के पास या चिक्स के पास हाथ लेके जाता है कि किसी तरीके से उसको जो है कंफर्ट मिल जाए। रोता भी बच्चा बहुत ज़्यादा है ऐसे टाइम पे, क्योंकि परेशानी हो रही होती है, पेन हो रही होती है। तो ये कुछ सिम्टम्स हैं जो एक साथ आपको देखने को मिल सकते हैं जब बच्चे के दांत निकल रहे होते हैं। तो ये सब जब देखने को आपको मिल रहा है तो आप समझ सकते हो कि अभी बच्चे के दांत निकल रहे हैं। अभी आपको एक बार डॉक्टर को कंसल्ट ज़रूर कर लेना चाहिए। और आगे मैं डिस्कस कर रही हूँ कि किस तरीके से इस प्रोसेस को आप थोड़ा सा ईजी बना सकते हो। प्रिशिता के टाइम पे जब उसके दांत निकल रहे थे तो हमने क्या-क्या किया था उसके बारे में आपसे बात करती हूँ।
तो हमने क्या किया था, किस तरीके से उसके प्रोसेस को ईजी बनाया था। जो सबसे अच्छा काम आप कर सकते हो, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि बच्चों को ड्रूलिंग का प्रॉब्लम, बच्चे को लार टपकने का प्रॉब्लम हो रहा होता है, ऐसे केस में आपको करके चलना है कि बच्चे को थोड़ा सा बिब लगा के चलना है। आप बिब बच्चे को लगा सकते हो, क्योंकि कई बार वो लार टपकने का इतना ज़्यादा होता है कि बच्चे के कपड़े तक गीले हो जाते हैं, फिर बच्चे को मुँह पर रैशेज़ वगैरह हो जाते हैं, गर्दन के आसपास रैशेज़ हो जाते हैं। तो ज़रूरी है कि आप बच्चे को बिब लगा के रखें, जिससे वो जो थूक बच्चे का टपक रहा है वो बिब में ही रहे और टाइम टू टाइम आप उसको चेंज करते रहें। तो वो आप कर सकते हो और हैंकी से थोड़ा सा फेस वगैरह उसका क्लीन करते रहें ताकि बच्चे को जो है रैशेज़ वगैरह ना हो। ये आपको करना है। सेकंड आपको करना है कि क्योंकि बच्चे को बहुत बच्चा कुछ भी चबाने की कोशिश कर रहा होता है उस टाइम पे, तो उस टाइम पे आप बच्चे को क्या कर सकते हो, जब ये बच्चे का पीरियड छः महीने के बाद चल रहा है, मतलब बच्चा सॉलिड की जर्नी पे आ चुका है, तो आप बच्चे को थोड़ा सा कुकुम्बर का पीस, मतलब खीरे का पीस बच्चे को दे सकते हो, या कैरेट का मतलब गाजर का पीस बच्चे को दे सकते हो। तो वो जब बच्चे उसको चबाते हैं तो वो बिल्कुल एक तो सेफ़ होता है, बच्चे के लिए हेल्दी होता है और बच्चे को जो है उसे थोड़ा सा कंफर्ट मिलता है। नेक्स्ट जो आप कर सकते हो, जो हमने प्रिशिता के केस में किया जिससे हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिला, वो हम करते थे कि थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल लेके अपना हैंड वॉश अच्छे से कर लिया और अपने पाम पे आपने थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ले लिया, सरसों का तेल जो आप किचन में नॉर्मली यूज़ करते हो, उसको आपको जलाना नहीं है, उसको आपको कुछ नहीं करना है, बस हल्का सा उसको फिंगर पे लेके और आपको गम्स की थोड़ी सी मसाज कर देनी है। उससे बच्चे को इमीडिएट रिलीफ मिलता है, बच्चे को जो भी पेन हो रहा होता है, बच्चे को जो भी इरिटेशन हो रही होती है, उसमें बहुत ज़्यादा आराम बच्चे को मिलता है। तो ये मस्टर्ड ऑयल वाला आप कर सकते हो। नेक्स्ट जो आप कर सकते हो, थोड़ा सा आइस पैक बच्चे को लगा सकते हो। आप डायरेक्टली आइस आप मुंह में बच्चे के नहीं लगा सकते, आप क्या कर सकते हो, थोड़ा सा बर्फ़ लेके उस पर अपना फिंगर थोड़ा सा लगा के वो थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, तो उससे गम्स पे बच्चे को हल्की सी मसाज आप कर सकते हो, उससे भी बच्चे को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है। प्रिशिता के केस में और एक हमने किया था कि हमने उसको कैलकेरिया फोर्स की टैबलेट्स उस टाइम पे दी थी, वो हमें डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया था। विदाउट प्रिस्क्रिप्शन आप बच्चे को कोई भी मेडिसिन ना दें, बट जब आपके बच्चे का टीथिंग फेज चल रहा है तो एक बार आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें कैलकेरिया फोर्स देने के लिए, अगर आपके डॉक्टर आपको सजेस्ट करते हैं तो। ये दो गोली सुबह और दो गोली शाम को हमने प्रिशिता को दी थी। प्रिशिता को जब उसके दांत निकल रहे थे तो उसके दांत निकलने का प्रोसेस थोड़ा सा ईजी हो गया था उसके लिए, तो वो आप कर सकते हो। लेकिन मैं फिर से कहूँगी कि कैलकेरिया फूल देने से पहले एक बार आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें। और जैसा कि हमने पहले बात करी थी कि इस टाइम पे बच्चा जो है कुछ खाता पीता नहीं है और बच्चे को खाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है उस टाइम पे, तो ऐसे टाइम पे आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड ज़रूर कराएं। मतलब अगर आपका बच्चा सिक्स मंथ्स के बाद सॉलिड पे आ गया, सॉलिड ले रहा है तो बहुत अच्छी बात है, बट क्योंकि जब बच्चे का दांत निकल रहा होता है उस टाइम पे वो सॉलिड ज़्यादा नहीं ले पाता है, तो आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड ज़रूर कराते रहें ताकि बच्चे को न्यूट्रिशन पूरा मिलता रहे।
नेक्स्ट जो आपको करना है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब भी बच्चे के दांत निकल रहे हैं तो एक बार डॉक्टर को ज़रूर आप कंसल्ट कर लो और डॉक्टर जो भी आपको सप्लीमेंट्स, जो भी मेडिसिन आपको प्रिस्क्राइब करते हैं बच्चे के लिए, जैसे कि वो आपको कैल्शियम प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, वो आपको विटामिन डी थ्री प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, तो वो टाइम टू टाइम जैसे भी डोज आपके डॉक्टर आपको बताते हैं वो ज़रूर उस टाइम पे आपको बच्चे को देनी है। वो बहुत अच्छा है उस टाइम पे बच्चे के लिए और बहुत ज़रूरी है बच्चे की बॉडी के लिए। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको करके चलनी है जब बच्चे का दांत निकल रहा है। नेक्स्ट मैं आपको ये भी कहूँगी कि फ़ीवर की भी एक बार डॉक्टर से ज़रूर आप मेडिसिन जो है प्रिस्क्राइब करा लें, क्योंकि ऐसे टाइम पे क्या है, जब बच्चे के दांत निकल रहे होते हैं तो बच्चे को फ़ीवर का प्रॉब्लम भी कई बारी, मतलब बुखार आने का प्रॉब्लम भी बच्चों के साथ में होता है। तो आप पहले से ही जब बच्चे के दांत निकल रहे हैं तो पहले से ही डॉक्टर से बात कर लें और वो कोई मेडिसिन आपको प्रिस्क्राइब कर दें कि इन केस बच्चे को फ़ीवर होता है तो उस टाइम पे आप बच्चे को जो है मेडिसिन दे सकते हो। अच्छा, एक क्वेश्चन और होता है पेरेंट्स के माइंड में कि जब बच्चे के दांत निकल रहे हैं तो बच्चे को लूज़ मोशन ज़रूर होते हैं और ये लूज़ मोशन जो है हम ऐसे सिम्टम लेते हैं कि बच्चे के दांत अभी निकल रहे हैं। इसको आप ऐसे सिम्टम नहीं ले सकते कि अगर बच्चे को लूज़ मोशन हुए हैं that means बच्चे के दांत निकल रहे हैं। बट होता क्या है कि जब जितने भी बच्चों के दांत निकल रहे होते हैं मैक्सिमम केसेस में उनको लूज़ मोशन हो जाते हैं। अब इसका कारण समझ लेते हैं कि बच्चे को लूज़ मोशन क्यों होते हैं जब बच्चे का टीथिंग फेज चल रहा होता है, यानी जब बच्चे के दांत निकल रहे होते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब बच्चे के दांत निकल रहे होते हैं, बच्चे के मसूड़ों में बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो रहा होता है, बच्चे को पेन हो रहा होता है, जो भी आसपास की चीज़ें बच्चे को दिखती हैं वो बच्चा मुंह में डाल लेता है, बच्चा उसको चबाने की कोशिश करता है। तो उसके थ्रू क्या होता है, काफ़ी जर्म्स बैक्टीरिया बच्चे के मुंह में चले जाते हैं, जिसकी वजह से बच्चे को इन्फेक्शन हो सकता है, बच्चे को तभी डायरिया का प्रॉब्लम यानी लूज़ मोशन का प्रॉब्लम बच्चे को हो जाता है और वो लूज़ मोशन की प्रॉब्लम की वजह से बच्चे को फीवर आ सकता है। तो ये टीथिंग टाइम पे काफ़ी बच्चों के साथ में होता है, बट ये सिम्टम नहीं है कि बच्चे को लूज़ मोशन है तो बच्चे को मतलब अगर बच्चे को डायरिया हो रहा है तो मतलब बच्चे के दांत निकल रहे हैं। ये सिर्फ इस वजह से है क्योंकि साफ़ सफाई हम मेंटेन नहीं कर पाते, बच्चा किसी भी चीज़ को मुंह में डालता है, इस वजह से बच्चे को डायरिया का प्रॉब्लम जो है वो हो जाता है। अब यहाँ ये भी बात कर लेते हैं कि जब आपको पता चल गया है कि बच्चे के दांत निकल रहे हैं, जब ये प्रोसेस को इजी बनाने के लिए आप काफ़ी सारी चीज़ें कर रहे हैं, साथ ही साथ में आपको बच्चे को दांतों की केयर भी करके चलनी है। वो दांतों की केयर आपको कब से करनी है? आपको बच्चे के दांत की केयर तब से करनी है जब से आपको दिख गया है कि बच्चे का दांत आना स्टार्ट हो गया है। इनफैक्ट मैं आपको कहूँगी कि स्टार्टिंग से जब आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड भी करा रहे हो तो हर फीड के बाद एक कॉटन का कपड़ा लेके उसको हल्का सा गीला करके फिंगर के थ्रू उसको हल्का सा माउथ आप सुबह और शाम को थोड़ा सा क्लीन कर दें, वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और जब आपको दिख रहा है कि बच्चे के अभी दांत निकलने स्टार्ट हो गए हैं तो सिलिकॉन ब्रश काफ़ी अच्छे ब्रांड्स के मार्केट में अवेलेबल हैं, तो वो एक आधा सिलिकॉन ब्रश में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। वो सिलिकॉन ब्रश से थोड़ा सा बच्चे के दांतों की सफाई आप कर सकते हो।
या बच्चा अगर उससे कराने में आ, कई बारी बच्चे को इजी नहीं लगता, कई बारी बच्चा उसे नहीं करवा पाता या बहुत ज़्यादा रोता है, तो अगेन आप अपनी फिंगर से ही एक कॉटन का कपड़ा लेके, साफ़ कपड़ा लेके उसको हल्का गीला करके उसको जो है मसूड़ों की आप सफाई जो है कर सकते हैं। तो मतलब डे वन से ही आपको बच्चे की माउथ केयर, बच्चे के मुंह की सफाई करके चलनी है, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हालांकि इस पर हमने पूरा वीडियो किया हुआ है कि कौन सी एज से आपको बच्चे को ब्रश कराना है, किस तरीके से सफाई करनी है, किस तरीके से बच्चे को एनकरेज करना है। तो ये स्टेप बाय स्टेप जैसे जैसे आपका बच्चा बड़ा हो रहा है, एज वाइज हर चीज़ उसमें एक्सप्लेन करी हुई है, आप चाहो तो वो जाके देख सकते हो। बट डे वन से आपको बच्चे को जो मुंह की, दांतों की, मसूड़ों की केयर जो है वो करके चलनी है। तो I hope इस वीडियो में दांत निकलने के प्रोसेस से रिलेटेड आपके सारे क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना, शेयर ज़रूर कर लेना, कमेंट करके भी ज़रूर बताना है वीडियो आपको कैसा लगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना है। आज के लिए इतना ही, आगे मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.